आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आरा में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। लोकसभा चुनाव के पांच चरणों का मतदान समाप्त हो चुका है और वहीं अब छठे चरण के मतदान को लेकर लगातार तमाम पार्टियों के द्वारा अपने अपने प्रत्याशियों के लिए जोरों शोरों से वोट की अपील किया जा रहा था, लेकिन अब वहीं छठे चरण के मतदान को लेकर चुनाव प्रचार प्रसार का जो शोर था वो बीते दिन शाम में खत्म हो गया और वहीं अब 25 मई को छठे चरण का मतदान है और वहीं आज जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आरा में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। और वहीं आपको बताते चले कि आरा लोकसभा सीट जो है वहां पर यादव और राजपूत ही सांसद तय करते हैं। यह माना जाता है कि वहां पर यादव और राजपूतों की ही चलती है और वही वहां पर सांसद तय करते हैं। और यह भी कहा जाता है कि वहां पर एक एक जाति बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, उन लोगों की बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बाकी इस वीडियो में सब कुछ विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। बीजेपी के आरा लोकसभा सीट से उम्मीदवार केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह के पक्ष में गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार को चुनावी जनसभा करेंगे, यानी कि आज वह चुनावी जनसभा करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह आरा के वीर कुंवर सिंह स्टेडियम करीब 12 बजे पहुंच जाएंगे। अमित शाह के कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए बीते शुक्रवार की रात में केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह सभा स्थल पहुंचे और तैयारी का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने कई दिशा निर्देश भी दिए। बिहार सरकार के मंत्री, सांसद, विधायकगण के साथ जिले के कोने-कोने से जनता अमित शाह जी के जनसभा में शिरकत करेगी। आरा उनका वेलकम करेगा। गृहमंत्री के स्वागत के लिए व्यापक रूप से प्रचार प्रसार किया जा रहा है। सभी पदाधिकारी और कार्यकर्ता तन मन से गृह मंत्री के सभा को सफल बनाने में लगे हुए हैं। जानकारी हो कि लोकसभा चुनाव 2019 में आरा लोकसभा सीट पर कुल बीस लाख नवासी हजार तीन सौ तिरपन मतदाता थे। उस चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी आर के सिंह को जीत हासिल हुई थी और उन्हें पाँच लाख छियासठ हजार चार सौ अस्सी वोट हासिल हुए थे। इस चुनाव में आर के सिंह को लोकसभा सीट में मौजूद कुल मतदाताओं में से सत्ताईस दशमलव ग्यारह प्रतिशत का समर्थन प्राप्त हुआ था, जबकि इस सीट पर डाले गए वोटों में से बावन दशमलव तैंतीस प्रतिशत उन्हें दिए गए थे। आर के सिंह ने 2019 में भाकपा माले के राजू यादव को हराया था। इस बार इंडी गठबंधन ने एक बार फिर से आरा लोकसभा सीट को लेकर भाजपा माले पर विश्वास जताया है। माले ने सुदामा प्रसाद को उम्मीदवार बताया है। इन दोनों प्रत्याशियों के बीच सीधी टक्कर मानी जा रही है। मालूम हो कि बिहार में लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव, जातीय समीकरण का अहम रोल होता है।
इस प्रदेश के अधिकांश बड़े नेताओं ने किसी न किसी जाति के जरिए ही अपनी सियासत को आगे बढ़ाया है। आरा लोकसभा की बात करें तो यहाँ यादव और राजपूत वोटर्स सांसद तय करते हैं। यहाँ मुस्लिम, ब्राह्मण, पिछड़ा और अति पिछड़ा जाति के लोग भी अहम भूमिका निभाते हैं। इन्हें कोई भी पार्टी नजरअंदाज नहीं कर सकती। भोजपुर जिले में सबसे अधिक यादव मतदाता लगभग तीन लाख पचास हजार है। और वहीं आपको बताते चले कि आरा लोकसभा क्षेत्र के अंदर विधानसभा की कुल सात सीटें आती है। इसमें आरा, संदेश, बड़हरा, अगिआव, तरारी, जगदीशपुर और शाहपुर शामिल है। आरा लोकसभा में कुल इक्कीस लाख छप्पन हजार अड़तालीस लाख वोटर है, जिसमें ग्यारह लाख पैंतालीस हजार तीन सौ अट्ठाईस पुरुष तथा दस लाख दस हजार छः सौ पचासी महिला मतदाता है। ट्रांसजेंडर की संख्या पैंतीस है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.